तो आज के वीडियो में मैं आपको फाइनल सर्कल्स दिखाऊंगा और मैं जो हूँ एस लिग में हूँ तो यह एस लिग के फाइनल सर्कल्स है अभी हमारे 17 अलायूल है और 5 किल्स हमारे अर्डेडी हो चुके तो अब हम चिकन डिनर भी लाएंगे और साथी साथ किल्स भी लाएंगे बहुत सारे किल्स लाएंगे और चिकन डिनर लाएंगे इंदिस एपिक डियो वर्सी स्कॉर्ड क्योंकि अभी सिफ दो बंदे बचे और हमारे बाकी सारे लोग चार में होगे और फाइनल सर्कल्स है एस लिग के तो में पता हैं दो website कैंने वानुटन्पर आदा सैफे जोन के बाहर हैं तो आगर वो पुश करते रस करते जब सेफ्जोन आता है तो हम् क्यूंकि कभर में है हम उन्हें ї Lub iteration मार पाएंगे और वह रश राइट साइड में करेंगे वह जो घर है लास लियोनेस के उस साइड पर रस करेंगे तो वी आ रेडी फोर आम और से जोन श्रींग हो रहा है ब्लू जोन अंधर आ रहा है तो मेरे ख्याल से वह रस करेंगे एनी टाइम और अगर माँंटेड इंशिव जोन के अंदर है तो फिर वही पर वेट करेंगे और नेक्स सर्कल में रश करेंगे तो अभी जैसे कि आप देख सकते हो 17 पीपल अलाइव है गंशोट भी सुना ही दिया बट बंदा नहीं दीखे दिया और अगर हम ज्यादा बाहर निकले तो हमें शॉट भी हो सकता है हमें कोई किल भी कर सकता है नॉक आउ हमारे टीममेट ने बोला हो लोग करें हमने फ्यू शॉट भी मारे फायर भी किया बट नहीं लगे बच गए तो हमें पता है कि अब जो दो स्कॉड है मेरे ख्याल से और एक स्कॉड है जो वेरहाउस के पीछे जो ग्रीन वाला वेरहाउस है उसमें और एक स्कॉड है जो ब for it and let's get that chicken dinner तो अभी तो हम फिलाल वेट कर रहे कि कोई एनिमीज बाहर आए वो गलती कर रहे और हम उन्हें easily मार पाए ठीक है एनिमीज है यानि कि हमारे टिम्मेट को बंदा दीखा है सामने कई पर तो हमारे पास काईस AWM है हमें फ्लेर गन मिली थी तो उसमें से हमने AWM उठा ली थी और हमारे पास इक सक्स को भी है हमारे टिम्मेट ने एक बंदे को नॉक किया हमें दीख नहीं रहा वरना हम कील कर देते पाम का एक या दो शॉट्स लगते नॉक आपट होने के बाद तो ब आपे बंदा देखा गाईस देखे पत्थर के पीछे था एनिमी जई कर देंगे ताकि हमारा टिम्मेट भी उससे देख पाए और अगर वह पीक करता है तो हम उसे मार पाए तो मेरे ख्याल से जो पत्थर है जिसके पीछे एनिमी गया है वह सेव जों के बाहर ता और जैसे हमने बोला और एक बुलेट लगी मेरे ख्याद जो वेरहाउस के अंदर जाएगा तो हम रेडी थे डोर पे एम करके रखा था और और एक शॉट हमने मार और एक बुलेट उस बंदे को लगी तो वहाँ पे दो बंदे हैं सेफ जोन के बाहर है और जो क्योंकि फाइनल सरकल्स ह है इसलिए बहुत ही ज्यादा है हेल्थ कम होती है और हमें एक किल भी मिला यहाँ पर वही बंदा है वापस से पुश कर रहा था रश कर रहा था और हमने वापस से उसे किल कर दिया जैसी बंदे ने जहम करके लैंड किया वैसे हमने शॉट लगाया और यहाँ पर और एक ब करने कि यह वाला जो घर है यह वाला स्टैस वाला इसे यह भीसेंट करना है से लों हमारे पास ही यह हमारे साथ ही है टेश पिस गर कॉलेंगे भीस नाइडिक फाहर किया किसी एनिमी एंज फिर हम मढली कम हुई तो अभीहल्द बड़ा लेते फिर हम चार्ज करेंगे, हम पुश करेंगे उस साइड और we will get those skills और health हम बढ़ा पाई उसके पहले ही बंदा आ गया था पीछे नॉक आउट कर दिया और किल भी कर लिया तो अभी health बढ़ा थे पर देखते क्या है और हमारा teammate है वो पुश कर रहा है तो उसे push नहीं करना चाहे था वो पुश कर रहा है तो हमें भी उसके पीछे जाना पड़ेगा और gunshot सुनाई दिये और हमारा बंदा नॉक आउट हो गया उसने एक बंदे को नॉक आउट किया और वो खुद भी नॉक आउट हो गया तो अभी हमारे पास health भी नहीं है तो थोड़ा सोच के जाना पड़ेगा और यहाँ पे दो foot steps आ रहे थे एक बंदा नॉक आउट है एक बंदा जिंदा है और वो जिंदा बंदा था उसे भी हमने head shots मारे and we got that guys अगर यह 1000 IQ के लिए यह मूव नहीं है 1000 IQ वाला तो मैं नहीं जानता कौन सा मूव होगा 1000 IQ वाला तो अभी भी दो बंदे जिंदा है दोनों के दोने मुझे लगता है कि सेम टिम के हम अके लिए solo versus duo in the final circle of ace league so this is gonna be fun और अब जो भी move होगा मेरा वो guys आप देखना 1000 IQ वाला move होगा so we will wait for them और जैसे मैंने बोला था हमारी जो building थी stairs वाली हम उसे defend करेंगे end तक क्यूंकि that will be easy and that will be worth some थोड़ी उसमे strategy लगेगी और मज़ा आएगा तो अभी safe zone के अंदर ही है हम health बढ़ा लेते हैं मलब पूरा boost कर लेते हैं और क्यूंकि हमारे पास adrenaline injection था तो हम उसे use करेंगे और फूरा full boost कर देंगे so right now we are waiting for the enemies मेरे ख्याल से वो warehouse या फिर वो container से वही sites आएंगे और हमें यहां पर footsteps सुनाएं दिये यानि कि बंदे ह। हमारे building के आसपास है building के boundary में ही है और दोनों सेम टीम के ही क्यूंकि दोनों के footsteps साथ में। आ रहे एह साथ में सुनाएं मैं पता है दुसरा बंदा नीचे ही है तो यहां पर मैं नीचे भी चा सकता था ग्रेनेट भी फैक सकता था बट मैंने क्या किया मैंने थोड़ा IQ लगाया और नीचे जम किया फिर नीचे से मैं गया उसको पता ही नहीं है कि यहां से भी बंदा सकते है और हम नीचे से गए and we got that kill guys यह देखे 1000 IQ वाला move so this is how we got the chicken dinner in the ace league जब हमने start किया था हमारे सिर्फ 5 kills थे और अब हमारे 11 kills हो गए and with that chicken dinner so यही था guys आज का वीडियो बहुत ही मज़ा आया यह game में और अगर मैं live stream करता हूँ तो आप भी मेरी live stream को join करना है मैं subscribers के साथ ही खेलता हूँ और मैं दो पेर को try करता हूँ live stream करने की तो यही था guys आज का वीडियो बहुत ही मज़ा आया और अगर आपको लगता है कि मैं ace league में नहीं हूँ यह ace league के नीजे था तो अभी जब home screen आता है तब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं squad, Asia, TPP में ace league में हूँ नहीं जो season है उससे आप यहाँ पे देख लीजे तो यही था आज का वीडियो thank you for watching अगर वीडियो पसंद आए हो तो like कीजेगा और ज़्यादा ही पसंद आए हो तो channel को subscribe करना मत बूलना thank you again guys, thank you very much